Hello Friends, Assalamualaikum, आज की New PowerPoint की वीडियो के अंदर हम सीखेंगे How to Outline Text in PowerPoint तो इसके लिए आपने सबसे पहले Insert पर जाकर क्लिक करना है और यहाँ पर आपने Text Box के ओपर क्लिक करते हुए यहाँ आप कुछ भी Text Box के अंदर लेख सकते हैं जैसे मैं यहाँ पर लिख देता हूँ जी Outline Text Online तो Ctrl एकर करके आप इसको Select करके यहाँ से आप इसका Size थोड़ा सा बढ़ा कर सकते हैं तो उसके बाद आप इसको Bold करने बोल्ड करने के बाद आपने Shape Format पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपने Text Outline का जो Color है वो Black करना है और उसके बाद यहाँ से आप जो है इसका Text Outline की जो है Weightage थोड़ा सा Weight भी इसका आप Increase करके इसको 2.1,4 कर दें 1.5 PT करतें Text Outline पर क्लिक करके आप More Outline Colors भी ले सकते हैं As per your choice तो यह देखें यहाँ पर इसका Green Color हो गया इसके इलावा आप अगर dashes select करना चाहरे हैं तो आप dashes पर select कर सकते हैं So I hope आपको यह वीडियो अच्छी लगी होगी अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो पर कमेंट करें शेयर करें थाइब करें